जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। बच्चे की दवा एक नज़र मैम P 125 Drops एक व्यापक रूप से निर्धारित दवा है जो दर्द को कम करने और शरीर के उच्च तापमान, बुखार को कम करने में मदद करती है। बच्चों में यह सिर दर्द, दांत दर्द, शरीर में दर्द, बुखार और सामान्य सर्दी जैसी स्थितियों का इलाज करता है। P 125 Drops मौखिक रूप से प्रतिदिन एक नियत समय पर दिया जाता है। हालांकि इस दवा को भोजन से पहले या बाद में लिया जा सकता है, यह भोजन के बाद सबसे अच्छा दिया जाता है क्योंकि यह खाली पेट की अंदरूनी परत को परेशान कर सकता है। खुराक और अवधि आपके बच्चे की उम्र, शरीर के वजन और संक्रमण की गंभीरता पर निर्भर करेगी, इसलिए अपने बच्चे के डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक, समय और तरीके से चिपके रहें। यदि आपका बच्चा दवा लेने के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो बच्चे को शांत होने दें और वही खुराक दोहराएं। यदि आपका बच्चा खुराक लेने के 30 मिनट से अधिक समय तक उल्टी करता है तो फिर से खुराक देने की अनुशंसा नहीं की जाती है। अपने बच्चे को P 125 Drops को अन्य दवाओं, कई सर्दी और फ्लू की दवाएं और अन्य दर्द निवारक के साथ न दें जिनमें पैरासिटामोल होता है, क्योंकि इससे ओवरडोज हो सकता है और हेपेटोटॉक्सिसिटी, यकृत की क्षति जैसे खतरनाक दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इस दवा के संयोजन में अपने बच्चे को देने से पहले हमेशा किसी भी अन्य दवाओं की सामग्री की जांच करें। आमतौर पर यह दवा बच्चों द्वारा अच्छी तरह सहन की जाती है। हालांकि कुछ बच्चों में अपच, मतली और उल्टी जैसे अस्थायी दुष्प्रभाव हो सकते हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये प्रकरण आपके बच्चे के लिए परेशान करने वाले हो जाते हैं। यह दवा अक्सर सुरक्षित और प्रभावी मानी जाती है, लेकिन सभी के लिए उपयुक्त नहीं हो सकती है। अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपके बच्चे का रक्त संबंधी किसी विकार का इलाज चल रहा है, उसे किसी औषधीय यौगिक से एलर्जी है, या उसे कोई जन्म दोष, यकृत हानि या गुर्दा रोग है। यह आपके बच्चे के डॉक्टर को इस दवा की खुराक और उपयुक्तता का बेहतर तरीके से मूल्यांकन करने में मदद करेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।